नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय की वेबसाइट से यह पता चला है कि गृह मंत्री के बेटे जय शाह की कंपनी की कमाई तकरीबन 14,925 फीसदी साल 2014 से लेकर 2019 के बीच बढ़ी है। इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। तो पहला सवाल यही है कि एक कंपनी मात्र पांच सालों में इतना अधिक फायदा कैसे कमा ले रही है?
बहुत अच्छा कारोबार करते हैं, इसलिए बढ़ गया शायद। देखिए, जब 2017 में वायर जो वेबसाइट है, उन्होंने जय शाह जी के एक कंपनी है टेम्पल एंटरप्राइज प्राइवेट लिमिटेड, उन्होंने लिखा, रोहिणी सिंह का लेख था, उन्होंने कहा किस तरह से 16,000 गुण बढ़ गया उसका पूरा कारोबार, जो अंग्रेजी में कहते हैं टर्नओवर। और फिर हम देख रहे हैं कि कुछ सालों के बाद ये कंपनी आहिस्ता आहिस्ता इसका कारोबार बंद हो गया। मगर जय शाह के अमित शाह, Jay Amit Shah जी का जो बेटा है Jay Amit Shah, इनका एक और कंपनी है, इसका नाम है कुसुम फिनसर्व एलएलपी। एलएलपी मतलब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। तो इससे पहले ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी था, इसको उन्होंने एलएलपी बना दिया। और जो कैरावैन में, कैरावैन पेपर में आ, कौशल श्रॉफ ने लिखा, आ, पहला अक्टूबर नवंबर में ये प्रकाश किया कि किस तरह से ये कंपनी कुसुम फिनसर्व एलएलपी का जो टोटल इनकम, यानी कि पूरा जो कारोबार कर रहा है, चौदह हजार नौ सौ पच्चीस फीसदी प्रतिशत बढ़ा वित्तीय साल 2014 से वित्तीय साल 2019। वित्तीय साल 2014 में ये कंपनी, ये जो कुसुम फिनसर्व एलएलपी का 80 लाख से भी कम इनका पूरा कारोबार था। ये 2019 का वित्तीय साल में 120 करोड़ के थोड़ा सा कम, 119.17 करोड़।
और 2017 में तकरीबन एक सौ तैंतालीस दशमलव तैंतालीस करोड़।
तो देखिए उनका संपत्ति बढ़ा, उसका जो अलग-अलग जो एसेट्स है सब कुछ बढ़ गया। ये लेख जो है इसमें किसा लिखा कि अलग-अलग कंपनियां किस तरह से इसको ऋण दिया, बैंक भी इसको ऋण दिया, ऐसे समवाय का कोऑपरेटिव बैंक भी है और निजी कंपनी भी ऐसे है, जैसे एक कंपनी K I S A financial services, ये कंपनी भी ये Jay Amit Shah का कंपनी, यानी कि ये एलएलपी जो कंपनी है कुसुम फिनसर्व को दिया। और एक चीज़ और, ये जो कैरावैन का लेख इन्होंने लिखा कि उन्होंने बहुत देर करके उनका जो हर साल ये एलएलपी को 30 अक्टूबर तक देना पड़ता है इसका अकाउंट। और ये कारवां का जो लेख है कौशल श्रॉफ ने कहा 2 साल इन्होंने उनका जो बैलेंस शीट है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है उन्होंने नहीं दिया। अब सब कुछ मिल गया। तब तक तो जिस समय चुनाव चल रहे थे नहीं था, मगर दो अगस्त 2019 जो इलेक्शन का नतीजा का घोषणा का तीन महीने के बाद ये सारे statement MCA, ministry of corporate affairs, registrar of companies, ये इनके वेबसाइट में सब कुछ आ गया। और ये कैरावैन का जो जो लेखक है उन्होंने अहमदाबाद में जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है उनको भी बहुत सारे सवाल उठाया, उन्होंने सवाल का जवाब नहीं दिया। और वैसे कैरावान भी कह रहा है कि 19 अक्टूबर जय शाह जी को उन्होंने एक क्वेश्चनेयर भेजा, सवाल, बहुत सारे सवाल उठाया और एक अक्टूबर तक उन्होंने जब तक प्रकाश किया कुछ जवाब नहीं आया।
ये जैसा कोई जादुई कंपनी टाइप कुछ चलाते थे क्या? कुछ पता चला वो कौन सा कारोबार करते थे?
अलग अलग कंपनी करते हैं उस समय जब
इतना ज़्यादा पैसा कमा लिया,
देखिए आयात करते हैं, निर्यात करते हैं, उन्होंने अलग अलग एग्रो कमोडिटीज़ यानी कि खेती का अलग अलग जो चीज़ है, सलाहकार है, कंसल्टेंसी है।
वो साठ फीसदी हिस्सा है उसमें।
जी हाँ, और जो एग्रो कमोडिटीज़ का जो कारोबार है, वाणिज्य है, उसमें तीस फीसदी भी कम है और अलग अलग चीज़ कहते हैं।
और
उसका जो जय शाह का जो वकील है वायर को एक बार उसका चिट्ठी में उन्होंने एक बार जवाब दिया था, वो शेयर बाज़ार में भी खरीदते हैं, बेचते हैं और आयात निर्यात अलग अलग तरीका से कारोबार है।
अब तो BCCI के सचिव भी बन चुके हैं।
बिल्कुल जी, अभी तो उनका पिताजी भी एक समय गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन के साथ उनका संपर्क था, आज वो तो हाँ BCCI का सचिव बन गए। बिल्कुल ठीक आपने कहा।
तो ये सर उनकी सारी की जितनी भी संपत्ति और बैलेंस शीट के जितने भी एलिमेंट होते हैं, fixed assets, current assets, secured loan, unsecured loan, सारी चीज़ों में इजाफा हुआ है।
इनका जो संपत्ति है, जो जो ज़मीन है, जो मशीनरी है, जो जो बिल्डिंग्स है, सब कुछ बढ़ चुका है।
तो इसका तो मतलब वही आता है कहीं इसी का कहीं संबंध वो बड़ी बड़ी कंपनियां reliance वालों से तो संबंध नहीं है इनका।
सीधा संपर्क तो अभी तक किसी को मालूम नहीं है, मगर बहुत सारे कंपनी इनको ऋण दिया। इसमें एक कंपनी है K I F S financial services. ये कंपनी का जो मैनेजिंग डायरेक्टर है, चेयरमैन है, भाई साहब का नाम है राजेश खांडवाला, और उनके साथ एक संपर्क है, पारिवारिक संपर्क है परिमल नाथवानी जी। वो सांसद है राज्यसभा में, वो झारखंड से राज्यसभा का सांसद है और उन वो अभी Reliance Industries Limited की सीनियर ग्रुप प्रेसिडेंट है, यानी कि वो बहुत ही नज़दीक है धीरूभाई अंबानी के साथ था, अभी Mukesh ambani जी के साथ उनका घनिष्ठ एक तरह से संपर्क है। और उन्होंने भी एक समय जो गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट थे और अमित शाह जी तो प्रेसिडेंट थे, आप जानते हैं जिस समय। अब तो जय जय शाह तो अभी BCCI में बहुत बड़ा काम कर रहे हैं।
कारवां ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि जब सानंद की गिरी हुई रखी जमीन में उनकी फैक्ट्री है, वहां पे जब वो छानबीन करने गए तो गार्ड ने उनको घुसने ही नहीं दिया।
वो तो पुरानी कहानी है। <laughs> अमित शाह जी ने खुद अपना संपत्ति को मॉर्टगेज कर दिया और बेटा का कंपनी को लोन मिला, ये भी इन्होंने लिखा है। तो इसमें हमें तो पता नहीं उसका कारोबार है अच्छा, अलग अलग कालूपुर कमर्शियल कोऑपरेटिव बैंक इनको 40 करोड़ कुसुम फिनसर्व को ऋण दिया। भारत सरकार का renewable energy development agency public sector undertaking है, अलग अलग कंपनियों को ऋण देते हैं, उनको 10 करोड़ से ज़्यादा ऋण मिला। कोटक महिंद्रा बैंक भी 47 करोड़ सैंतालीस करोड़ 2017 में आ, उनका एक एक्सपोजर है। उन्होंने एक लेटर ऑफ क्रेडिट 30 करोड़ कर दिया, फिर उसके बाद एक ऋण भी दिया। तो अलग अलग इस तरह से सानंद में उनको एक गुजरात इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में वहाँ के एक प्रॉपर्टी है, उसको मॉर्टगेज इन्होंने किया। तो हाँ, उनका कारोबार अच्छा चल रहा है, यही हमें लग रहा है।
एक आम आदमी तो कहेगा कि क्या दिक्कत है इसमें, एक आदमी पैसा कमा रहा है, इसमें दिक्कत क्या है आपको, ऐसा सवाल पूछेगा तो।
कोई बात नहीं, अच्छा कारोबार कर रहे हैं, अच्छा उनका क्या कहते हैं एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स है, वो कारोबार करने में उनका बहुत वो सक्षम, वो बहुत he has been very talented, उनका बहुत भी क्वालिटीज़ है, इसीलिए बड़ा कि वो कोई बात नहीं, देश का अर्थव्यवस्था ख़राब चल रही है, इसमें क्या है, व्यक्तिगत बहुत सारे कंपनी का अगर देखेंगे उसका बैलेंस शीट अच्छा, उनका कारोबार बढ़ रहा है। वो जैसे जय जय अमित शाह जी का कंपनी भी, जैसे कुसुम फिनसर्व एलएलपी, मगर ऐसे ही तो लोग तो कुछ कहा नहीं, तो गैर कानूनी काम शायद कुछ कारवान का लिखा लेख में तो कुछ आया नहीं कि उन्होंने गैर कानूनी कुछ किया।
तो आ, आप तो जाने माने देश के पत्रकार हैं और वह भी आर्थिक पत्रकार, कभी मुलाकात हुई आपकी Jay Shah से?
<laughs> नहीं नहीं, एक कहानी में छोटा सा कहानी बताना चाहता हूँ। एक दिन मैं खान मार्केट में घूम रहा था, दिल्ली का खान मार्केट, बोलते हैं ना खान मार्केट गैंग है, बहुत सारे देशद्रोही है। तो मैं जब चल रहा था आश्चर्य हो गया, मैं देखा कि कुछ काला वर्दी पहन के कुछ पुलिस वालों या सिक्योरिटी पर्सनल लगा एक दुकान के सामने खड़ा है। तो ऐसे मैं जा रहा था, मैंने सोचा कौन है, एक नाटा सा व्यक्ति को देखा, उनका तस्वीर हमने कहाँ देखा था, बोला, मैंने ऐसे नमस्कार किया, बोला आपको मैंने कहीं देखा होगा, आपका नाम जय अमित शाह जी, बोला। वो ऐसे सिर झुकाया, बोला हाँ। मैंने बोला नमस्कार। फिर उन्होंने और कहीं चला गया, मैं भी और कहीं चला गया।
इस पर बातचीत करने के लिए शुक्रिया। एक कंपनी को मात्र पांच सालों में चौदह हजार नौ सौ पच्चीस फीसदी का फायदा हुआ। सोचिएगा। शुक्रिया, आप देखते रहिए Newsclick.